इस कंपनी ने ये देख लीजिए 10 साल में 850 प्रतिशत का रिटर्न दिया है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यानी कि लगभग ये मान लीजिए हर साल कंपनी आपके पैसों को 100 परसेंटेज का रिटर्न देती चली जा रही है, जो कि बहुत बड़ी बात है। आगे बढ़ते हैं, कंपनी की सेल्स और एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये चीज़ें चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जब किसी भी कंपनी को आप लोग स्टडी कर रहे हों। 2019 में अगर आप लोग देखेंगे तो कंपनी की सेल्स हुई थी 19,240 करोड़ रुपए की और 2020 में 20,211 करोड़ रुपए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 2019 में तीन हज़ार सात सौ पैंसठ करोड़ रुपए का, जो कि इंक्रीज हो गया 2020 में चार हज़ार एक सौ बासठ करोड़ रुपए का। और एक्सपेंसेस देख लीजिए कंपनी के इंक्रीज हुए हैं, लेकिन सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये अच्छे खासे इंक्रीज हुए हैं और यही खासियत होती है अच्छे शेयर्स की। आगे बढ़ते हैं, कंपनी के बारे में आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन साझा करना चाहूँगा। मार्केट कैप कंपनी का दो लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ बासठ करोड़ रुपए से ज़्यादा का है। जी हाँ दोस्तों, और साथ ही साथ कैश इक्विवेलेंट देखेंगे तो 641 करोड़ रुपए के कैश इक्विवेलेंट हैं और स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 89 का है, क्योंकि 89 का है यहाँ पे, क्योंकि स्टॉक जो है हमेशा आपको प्रीमियम वैल्यूएशन पे ही मिलेगा, क्योंकि स्टॉक जो है एक मल्टीबैगर स्टॉक है। आर ओ सी तैंतीस प्रतिशत से ज़्यादा का, रिटर्न ऑन इक्विटी सत्ताईस प्रतिशत से ज़्यादा का, और डेट देखेंगे नाम मात्र का। कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन के साथ अगर आप लोग देखेंगे तो डेट कुछ भी नहीं है कंपनी के अंदर। साथ ही साथ देख लीजिए ASIAN PAINTS लिमिटेड कंपनी का नाम है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को फाइव पैसा के साथ इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूं। कंपनी का नाम है ASIAN PAINTS लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को पता है कि मल्टी बैगर शेयर है। करती क्या है कंपनी, कंपनी का बिजनेस क्या है, प्रोडक्ट क्या है, इनके बारे में बिल्कुल भी बात नहीं करूंगा क्योंकि टाइम वेस्ट इसमें होगा, क्योंकि ASIAN PAINTS जैसी कंपनी के बारे में मुझे नहीं लगता कि शेयर मार्केट में कोई नहीं जानता हो। देख लीजिए पंद्रह कंट्री में ये ऑपरेट कर रही है, 26 पेंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं पूरे वर्ल्ड में, केवल इंडिया में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में। और इसके अलावा 60 कंट्रीज़ को ये सर्व कर रही है। 15 कंट्री में तो ऑपरेट कर रही है और 60 कंट्रीज़ को अपने प्रोडक्ट जो है शेयर कर रही है, एक्सपोर्ट कर रही है। अपने आप में बहुत बड़ा इनका बिजनेस है पेंट्स का। तो ASIAN PAINTS लिमिटेड ने बहुत पैसे बनाए हैं और प्रॉफिट ग्रोथ, ये चीज़ें चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब ये नहीं है कि शेयर के बारे में हम लोग बताएं कल जाके आप उसको खरीद लें, बिल्कुल भी नहीं। इसका ये मतलब कभी भी नहीं होता है। हमारा काम क्या है कि क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को शेयर में चेक करनी चाहिए। और हाँ, जब वॉलेटिलिटी यहाँ शेयर मार्केट में बनी हुई है तो आप लोगों को सेफर हैंड की तरफ ही मेरे हिसाब से जाना चाहिए। प्रॉफिट ग्रोथ देख लीजिए, एक साल की जो परसेंटेज में अगर ग्रोथ देखें तो 24 प्रतिशत से ज़्यादा, पाँच सालों का लगभग 15 प्रतिशत का। तो शेयर मार्क ये देख लीजिए शेयर की प्रॉफिट ग्रोथ कितनी ज़बरदस्त है। और share holding pattern Asian Paints Limited promoter के पास लगभग तिरपन प्रतिशत के करीब के शेयर हैं, एफ I I बीस प्रतिशत, पब्लिक देख लीजिए उन्नीस प्रतिशत और डी I I सात प्रतिशत। तो आप लोग यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग अगर इन दोनों इसमें देखेंगे शेयर में कितनी है तो लगभग ये आप लोगों को 27 टू 28 परसेंटेज की बन के यहाँ पे आती है, जो कि बहुत बड़ी बात है। मतलब एक कंपनी में इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग कंपनी का लगभग वन थर्ड इनके पास हो तो बहुत बड़ी बात है। ASIAN PAINTS लिमिटेड, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस टाइम पे दो हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपये के आसपास ट्रेड होता हुआ दिखाई दे रहा है। और आप लोग कंपनी के रिटर्न्स देखिए, यहाँ पे मैंने क्या कहा था 200 टाइम्स दिया, लेकिन यहाँ पे एक्चुअल में अगर आप लोग देखेंगे ना, थोड़ा सा जूम करना चाहूँगा, इसके रिटर्न्स हैं ये लगभग 20 सालों के रिटर्न्स है कंपनी के, 213 टाइम्स, 213 टाइम्स इसने अपने शेयर होल्डर के पैसों को कर दिया है। यानी कि मात्र एक लाख रुपए को इस कंपनी ने दो करोड़ तेरह लाख रुपए बना दिया है और करोड़पति बना दिया है अपने शेयर होल्डर को। तो चलिए, ये तो पहली कंपनी थी। दूसरी कंपनी, दूसरी कंपनी भी अगेन एक दिग्गज कंपनी है। इस कंपनी की सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ मैं शेयर करना चाहूँगा। 10 सालों का रिटर्न अगर कंपनी का देखें तो 6333 प्रतिशत का, ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यानी कि 10 सालों में 63 टाइम्स इसने अपने शेयर होल्डर के पैसों को बना दिया है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अगर आप लोगों को कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन बताऊँ तो बहुत कम है, बाईस हज़ार तीन सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए का यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो 92 के आसपास है, एक रुपए की फेस वैल्यू वाला शेयर और डेट फ्री ऑलमोस्ट मान लीजिए, क्योंकि इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन के सामने डेट कुछ भी नहीं है। और प्रमोटर की होल्डिंग अगर आप लोग देखेंगे तो ऑलमोस्ट 71 परसेंटेज की और हाई प्रमोटर शेयर होल्डिंग वाला शेयर मैं इसको कहूँगा। वहीं अगर हम लोग बात करें यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी, तो शेयर का रिटर्न ऑन इक्विटी 19% के करीब, सेल्स ग्रोथ साढ़े पाँच प्रतिशत के करीब, आर ओ सी पच्चीस प्रतिशत के करीब और प्रॉफिट ग्रोथ जो है साढ़े नौ प्रतिशत के करीब है। तो अभी तक सारे के सारे आंकड़े जो हैं शेयर के बहुत अच्छे लगे। अब प्रॉफिट ग्रोथ देख लेते हैं, क्योंकि ये वो चीज़ है जो कि अट्रैक्ट करती है किसी को भी। जब आप लोग देख रहे होंगे अभी हाल ही में क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ रहे हैं कंपनियों के, जिनका प्रॉफिट अच्छा खासा हो रहा है उनमें अच्छी खासी रैली भी देखने के लिए मिल रही है। और यही पॉइंट होते हैं जो हमें चेक करने हैं एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर में कि लॉन्ग टर्म में यहाँ पे कितना पैसा जनरेट हो सकता है। और शेयर मार्केट में पैसा अर्न करना कोई बड़ी बात नहीं है। बाकायदा आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा टाइम देना चाहें, क्योंकि टाइम तो देना ही पड़ेगा, क्योंकि स्टडी करना पड़ेगा आप लोगों को, और साथ ही साथ पेशेंस और डिसिप्लिन भी रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखेंगे अगर आप लोग एक साल में 29 परसेंटेज की यहाँ पे ग्रोथ हुई है, उसके बाद बात करें पाँच सालों की तो 17 परसेंटेज की यहाँ पे ग्रोथ हुई है, तो कंपनी की ग्रोथ भी अच्छी खासी यहाँ पे हुई है। आगे बढ़ते हैं, प्रमोटर के पास अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो 71 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग है, पब्लिक के पास 18 परसेंटेज, डी I I सात प्रतिशत और एफ I I के पास लगभग साढ़े तीन प्रतिशत की शेयर होल्डिंग है। तो जानी मानी कंपनी है, इसको भी आप लोग जानते हैं। कंपनी का नाम बताने से पहले कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये चीज़ें ज़रूर आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहूँगा। अगर आप लोग ओवर द लॉन्ग रन देखेंगे तो हमेशा कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ते गए हैं। और सबसे अच्छी बात मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आप लोगों को कंपनी के बारे में, ये देख लीजिए 2018 में एक हज़ार नौ सौ इकतालीस करोड़ रुपए की सेल्स हुई, 2019 में दो हज़ार दो सौ बयानवे करोड़ रुपए और 2020 में 2410 करोड़ रुपए, हमेशा इंक्रीज हो रही है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लेते हैं 302 करोड़ रुपए का 2018 में, 2019 में 327 करोड़ का और 2020 में 412 करोड़ रुपए का। तो कंपनी के सेल्स ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज हुए हैं, जो कि पॉजिटिव इंडिकेटर है। Relaxo footwears लिमिटेड, जी हाँ दोस्तों, मैं तो कहता हूँ ये ऐसे शेयर हैं जहाँ पे आप लोग आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं। ये ऐसे शेयर्स हैं शेयर मार्केट में, लेकिन ब्लू चिप ये कंपनियां हैं, यहाँ पे रिटर्न्स जो है लॉन्ग टर्म में ज़्यादा मिलता है, न कि शॉर्ट टर्म में, क्योंकि शॉर्ट टर्म में यहाँ पे ज़्यादा रिटर्न्स बहुत कम ही मिल पाएगा। तो चलिए, Relaxo footwears लिमिटेड अच्छे खासे इनके ब्रांड हैं, चाहे रिलैक्सो हो, स्पार्क्स हो, फ्लाइट हो, बहामास हो, ये अपने क्या है फुटवेयर्स के लिए जानी जाती है रिलैक्सो कंपनी, जानी मानी कंपनी है और मार्केट लीडर ये कंपनियां हैं, चाहे रिलैक्सो हो और चाहे यहाँ पे ASIAN PAINTS हो। तो आज की डेट में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, नौ सौ एक रुपये के करीब ये शेयर ट्रेड कर रहा था Relaxo footwears लिमिटेड, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और मैंने लॉन्ग टर्म का चार्ट लगाया है तो 2011 से लेकर 2021 तक अगर आप लोग देखते हैं छः हज़ार दो सौ सत्तावन प्रतिशत के फ्लैट रिटर्न कंपनी ने दिए हैं, यानी कि 62 टाइम्स कर दिया है अपने शेयर होल्डर के पैसों को। तो दो दिग्गज कंपनियां जिनके बारे में आप लोगों को बताना था, Relaxo footwear से एक हुई और साथ में एक ASIAN PAINTS.